Hello and welcome back everyone. तो आपने पिछले वीडियो में देखा था कि हमने अपना सारा का डेटा Dashboard में डिस्प्ले करा लिया है और अब पिछले वीडियो में मैंने एडिट सेक्शन छोड़ दिया था। यहाँ देख सकते हो two item left, all active complete, all data will display here, ठीक है। क्लियर कंप्लीटेड अभी वर्क नहीं कर रहा करा रहा हूँ इस पर मैं, ठीक है, इसको भी मैं बताऊँगा। फ़िलहाल पिछले वीडियो में हमने एडिट को मैं पेंडिंग में रखा था, इस एडिट ऑप्शन, ठीक है। क्यों रखा था एडिट को? क्योंकि इसके साथ साथ बिना हम टू do form component पे वर्क किए बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते थे, इसीलिए हमने इसको छोड़ दिया था। चलो अब हम करते हैं पहले एडिट के लिए, आपको बताते हैं हमने क्यों इसे पेंडिंग में रखा था। तो यहाँ पे आपको एडिट देखने को नहीं मिला। चलो मैं यहाँ पे एक कमेंट पास करता हूँ ऑन एडिट बेसिकली, और यहाँ पे मैं एडिट के लिए मेथड लिखना शुरू करता हूँ। अभी जैसे ही शुरू करूँगा वैसे ही मुझे ज़रूरत पड़ेगी टू do form की, ठीक है। देखो ऑन एडिट आइटम मैंने मेथड बनाया और इसके अंदर मैं आर्गूमेंट पास करूँगा टू do, जो कि हमारा एनी टाइप का होगा, curly bracket open and close. After that अब अब यहीं से मेरा काम मुझे इंपॉर्टेंट पड़ रहा है किसका, अपने फॉर्म कंपोनेंट का। तो this dot form component dot, अब इसके अंदर हमारे पास कोई डेटा नहीं है। कोई डेटा इसलिए नहीं है क्योंकि मैंने फॉर्म कंपोनेंट को तो यहाँ इंपोर्ट कर लिया है टॉप में, लेकिन उसके अंदर कोई मेथड तो हमने डिफाइन ही नहीं किया। तो इस वजह से अब हमको चलना पड़ेगा टू do form component पे। तो एक काम करते हैं, अब इसको इतना रिलीज़ करते हैं, मतलब इतने होल्ड रखते हैं, चलते हैं पहले फॉर्म कंपोनेंट। और ये देख सकते हो आप, मैंने जब ये कंपोनेंट बनाया था तो उसी समय मैंने to do form component import कर दिया था और अब उस अब डायरेक्टली हम जंप कर दिए हैं टू do form component पे। सबसे पहले एज यूजुअल यहाँ मैं लाइफ साइकिल यूज़ करने के लिए इम्प्लीमेंट ऑन इनिट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्टर और एन जी ऑन इनिट को भी लिख लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हम सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यूज करने वाले हैं व्यू चाइल्ड कंपोनेंट का, ठीक है, व्यू चाइल्ड का। बेसिकली डेकोरेटर्स आप लोग जानते हो, इनपुट डेकोरेटर्स, आउटपुट डेकोरेटर्स, लेकिन जो व्यू कंपोनेंट व्यू चाइल्ड है ये भी बहुत कमाल की चीज़ है। और मैं चाहता हूँ कि आप इसको हमें कमेंट्स में बताएं कि ये किस लिए यूज़ किया जाता है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। इन केस आपको नहीं पता तो आप हमें कमेंट में पिंग करो, मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो, कंप्लीट वीडियो बताऊंगा, क्योंकि ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे एंगुलर का, ठीक है। तो यहाँ मैंने at the rate view child use किया, व्यू चाइल्ड भी कोर लाइब्रेरी का पार्ट है और यहाँ पर मैंने एज ए आर्गूमेंट पास किया हूँ टास्क, और उसके बाद इसके अंदर एज ए ऑब्जेक्ट जाएगा हमारा रीड। रीड प्री डिफाइन होता है और इसके साथ हम एलिमेंट रेफरेंस यूज़ करने वाले हैं, जो कि ये भी हमारा कोर का ही पार्ट है, ठीक है। अब हमारा टास्क को क्या करेगा, ये रीड करेगा किसके थ्रू, रीड एलिमेंट रेफरेंस के थ्रू, ठीक है। और यहाँ पे एज हम एक वेरिएबल ई एल ले रहे हैं जो कि एलिमेंट टाइप का होता है, ऐसे एक्सप्लेनेशन कोलन और यहाँ पे मैं एलिमेंट रेफरेंस डिफाइन कर दिए। अब ये क्या काम करेगा, ये सारा टास्क का डेटा ई एल के अंदर रखेगा। अभी इसका भी यूज़ मैं बताता हूँ।
जब आप एलिमेंट रेफरेंस करेंगे तो एंगुलर एंगल ब्रैकेट के साथ यहाँ पे H T M L input element देना पड़ेगा आपको, ठीक है। In H T M L input element मतलब हुआ कि जब भी मैं कुछ इनपुट टाइप करूँगा तो ये बाईपास करेगा data one component to another component, ठीक है। ये एक सिंपल सा तरीके से एकदम बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद पिछले वीडियो में तो आपने सीखा होगा at the rate out decorator कैसे यूज़ करते हैं, at the rate out decorator का हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है इसकी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं टू डू आइटम क्रिएटेड एक वेरिएबल लेता हूँ जिसमें मैं simply new element <clears throat> emit sorry event emitter लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं पास कर दूंगा अपना डेटा, कौन सा डेटा जो हमने पिछले वीडियो में बना, बनाया था, आपको उसी पिछले कंपोनेंट पे ले चलते हैं, यही ऑब्जेक्ट पूरा का पूरा मैं उठा लूँगा जो मैंने ऊपर टॉप पे रखा था, ठीक है। तो ये पूरा पूरा ऑब्जेक्ट मैंने उठाया और ये सेम ऑब्जेक्ट मैं यहीं पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। आई होप कि इतना क्लियर हो गया होगा। उसके बाद अब यहाँ पर हम एक और आउटपुट डेकोरेटर यूज़ करेंगे, ठीक है, एट द रेट आउटपुट, और यहाँ पर मैं वेरिएबल का नेम देने वाला हूँ टू डू आइटम एडिट, ठीक है, टू डू आइटम एडिटेड, और न्यू इवेंट एमिटर, यहाँ पे भी एंगल ब्रैकेट, और यहाँ पर हम पास करेंगे ऑब्जेक्ट, सॉरी ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे ये, या, ये सारे वेरिएबल क्रिएट हो गए। अब एक और यहाँ पे मैं वेरिएबल ले रहा हूँ टास्क नाम से, ठीक है, जो कि स्ट्रिंग टाइप का होगा, और टास्क में क्या रहेगा अभी मैं आपको दिखाता हूँ। और एक मेथड लेता हूँ ऑन सबमिट। बेसिकली इसका एच टी एम एल मैं नेक्स्ट पार्ट में बना दूंगा। अभी इस पार्ट में इसका टी एस पार्ट जो पिछला छूट गया था ऑन एडिट, एडिट मेथड, उसको मैं कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं देता हूँ ऑन सबमिटेड वैल्यू को बुलियन टाइप का, जो कि ट्रू रहेगा, इनिशियली ट्रू मैं रखता हूँ, ठीक है। अब इसको मैं कंडीशन वाइज अपने हिसाब से इसे हैंडल कर लूँगा। जब भी कोई फ्लैग बनाना तो अपने हिसाब से हैंडल करना। और यहाँ पे एक टी फॉर्म नाम का लेते हैं, टी मतलब टू डू फॉर्म, ठीक है, टू डू फॉर्म ये एनी टाइप का होगा। और एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ कोई फॉर्म ग्रुप में नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, इसे एज ए ऑब्जेक्ट पास कर रहा हूँ। ऑब्जेक्ट के अंदर जो भी है आईडी है, टास्क है और स्टेटस है, इन सारे इंटरफेस को यहीं पे क्रिएट कर रहा हूँ। एक तरीके से समझ लो ये as a interface, object interface create कर रहा हूँ मैं बस, ठीक है। बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं लेना, एकदम सिंपल तरीके से समझना। उसके बाद इसको मैं हम सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद अब आते हैं यहाँ पे कुछ मेथड डिफाइन कर लेते हैं अभी।
ओके, तो ये सारी चीज़ें ऑलमोस्ट डन ही हैं, तो आई इसमें कुछ नहीं करना हमें, ठीक है। आते हैं अपने एन जी ऑन के नीचे और यहाँ पर मैं कुछ मेथड बनाऊंगा। जैसे पहला मेथड होगा ऑन सबमिट, ठीक। ऑन सबमिट में क्या सबमिट होगा, तो उसके लिए क्या होगा, हमारा एक आर्गूमेंट जाएगा टू डू, जो कि हमारे टू डू टाइप का, टू डू हमने शेयर्ड में बनाया था, आपको पता होगा, ठीक है। अगर वीडियो प्रॉपर देख रहे हो तो आपको पता होगा। अब यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ this dot E L. E L के अंदर क्या मिल गया हमें, नेटिव एलिमेंट। नेटिव एलिमेंट में क्या होगा, पूरा का पूरा हमारा पास हो जाएगा, पूरा का पूरा मतलब एक तरीके से कंपोनेंट का सारा का सारा डेटा यहीं से फोकस होकर पास हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं फोकस किया, उसके बाद this dot to do item created is dot emit, और एमिट के साथ हमें कैसे डेटा बाईपास करना पड़ता है, वैल्यू और ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू तो कुछ नहीं, डायरेक्ट हम ऑब्जेक्ट पास करेंगे, तो इस ऑब्जेक्ट को पूरा का पूरा हम कॉपी कर लेते हैं जो पिछले वीडियो में मैंने बनाया था। सेम उसी तरीके से यूज़ करना है, तो हम यहाँ पे भी यूज़ कर लेते हैं। इसको मैंने यहाँ से पेस्ट कर दिया और उसके बाद नेक्स्ट दूसरा मेथड अब बनाते हैं हम। नेक्स्ट मेथड में मैं देता हूँ एडिट, यहाँ पे पास करता हूँ to do, this dot edit, this dot to do item edited dot emit, ठीक है। और इसके अंदर हम पास करेंगे ऑब्जेक्ट पूरा, तो ऑब्जेक्ट हमने पास कर दिया, वही सेम जो मैंने टॉप पे कॉपी किया था, बट यहाँ पे आई थिंक कुछ चेंजेस है, ठीक है। जैसे ये जो टू डू आइटम हो, टू डू से नहीं जाएगा ये हमारा, ये हम, ये हमारा दिस डॉट टी फॉर्म से जाएगा, ठीक है। आईडी और स्टेटस दो चीज़ होगा जो हमारा टी फॉर्म से मैं इसे बाईपास करूँगा, क्योंकि हमारे फॉर्म में जो भी आईडी बेसिस जब हम एडिट करेंगे तो आईडी बेसिस पे एडिट करेंगे और उसके स्टेटस बेस पे एडिट करेंगे, ठीक है। बाकी डेटा तो सेम रहेगा, लेकिन आईडी को कैप्चर करना है तो उसके लिए हम आईडी फेच करेंगे। अब आ जाते हैं हम टू डू आइटम लिस्ट पे, ठीक है। वहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट डन हो गया। अब यहाँ पे हमें सारी चीज़ें मिल जाएंगी तो हम ईजिली लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम देते हैं टी फॉर्म T form dot task, task जो वेरिएबल मैंने लिया था, और यहाँ पे मैं देता हूँ टू डू डॉट टास्क। इसी तरीके से अब देखो जब एडिट करूँगा तो टास्क तो हमारा सेम होगा, लेकिन आईडी के लिए देखो हमने चेंज किया ना, तो आईडी में भी देखो यहाँ पे भी चेंज होगा। F component dot T form dot I D is equal to T to do dot I D, ठीक है। और यहाँ पे देता हूँ this dot F component dot T form. अब देखो यहाँ पे मैं टी फॉर्म नहीं लूँगा क्योंकि अब यहाँ पे मुझे आईडी टास्क मिल गया ना। अब ऑन सबमिटेड चेक करना है, ऑन सबमिटेड को मैं यहाँ से फॉल्स कर दूंगा। जैसे ही सबमिट कर दे, एडिट करेगा तो तुरंत ये फॉल्स हो जाएगा, और फॉल्स होते ही उसके बाद क्या होगा, this dot form component dot dot E L dot native element dot focus, ठीक है, उसी पे फोकस कर दूंगा। जैसे ही एडिट होगा उस वैल्यू को मैं फॉल्स कर दिया जो हमारा ऑन सबमिटेड वैल्यू था, जो ट्रू किया था, और वहीं उसी पे मैं फोकस कर दिया कि अब इसको फिल फिल करके तब ओके करो। और उसके बाद अब यहाँ पे बना लेते हैं on edit to do button, sorry method, और इस मेथड को पे हम अब अपडेट का मेथड फायर करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिया आर्गूमेंट टू डू, ये रहा हमारा एनी टाइप का, ठीक है। This dot service dot edit to do by I D, और इस आईडी पे हम ये पूरा का पूरा पास करेंगे वैल्यू, ठीक है। इस पूरे पूरे ऑब्जेक्ट को मैं हम उठा लेंगे और यहाँ पे पास कर देंगे, सेम बिल्कुल डिट्टो यही, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आईडी के बिहाफ पे इसको सिलेक्ट किया और पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे हम डेटा को सब्सक्राइब कर लेंगे, सब्सक्राइब रिस्पॉन्स, और रिस्पॉन्स में हम डेटा ले लेंगे this dot toaster dot success, और यहाँ पे हम मैसेज पास कर देते हैं to do item has been updated, क्योंकि यहाँ पे हम एडिट करके अपडेट कर रहे हैं आईडी बेसिस पे, ठीक है। और उसके बाद गेट आइटम्स को लोड कर लेंगे और उसके बाद एरर को चेक कर लेंगे, ठीक है। बस अब इस मेथड को आप एचटीएमएल में यूज़ कर लो, error is equal to arrow console dot log error.
अब यहाँ पे जैसे हमने बाकी मेथड्स को कॉल किए हैं, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे हम एडिट मेथड को भी कॉल करेंगे। Edit item is equal to on edit items, on edit to do items, और पैरेंथेसिस में हम यहाँ से हम भेजेंगे इवेंट। इवेंट में एज ए पूरा का पूरा डॉलर इवेंट के थ्रू हम बाईपास करेंगे डेटा, ठीक है, जिस आइटम पे एडिट किया जाएगा। दैट्स इट। अब इसको मैं प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, कॉपी करता हूँ इसी को, सारे जित जितने जगह बाइंड किए हमने कंप्लीट टास्क, पेंडिंग टास्क, इन सभी पे हम कॉल कर लेंगे, ठीक है। और ये हो गया। अब सेव कर देते हैं। अब एक बार आउटपुट पे आते हैं और सबसे पहले तो एक काम कर लेते हैं, चेक करते हैं ऑल थिंग्स और ओके और नॉट, ठीक है, सेव है। अब यहाँ पे पहले एडिट करते हैं पहले आइटम को। जैसे मैंने एडिट किया, देखो to do item has been updated. इसको मैं एडिट, इसको नहीं एडिट किया, अब डिलीट करता हूँ। मैंने डिलीट पे किया, are you sure want to delete, मैंने ओके किया, डिलीट हो गया और नीचे नोटिफिकेशन मिल रहा है to do item has been deleted. So all things is working properly. Again delete किया तो डिलीट हो गया। अब हमारे पास ओनली वन आइटम लेफ्ट बचा, ठीक है। एक्टिव पे कंप्लीटेड भी कोई भी नहीं है, परफेक्ट फिल्ट्रेशन भी बढ़िया हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसको भी एडिट करके कंप्लीटेड पर ला दिए, ठीक है। अब एक्टिवेटेड कोई डेटा नहीं है, ज़ीरो टास्क हो गए, तो ऑल चीज़ें डन हो चुकी है। अब हम वर्क करेंगे फॉर्म पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care, bye bye.